नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UP NHM 17000 plus vacancy में Waiting List को लेकर के, UPSSSC से ANM नई वैकेंसी को लेकर के, ANM duty को लेकर के एक नया आदेश अभी आप सभी को दिखाने वाले हैं। इसके पहले भी आप देखेंगे कि सभी डेज में यानी सभी दिनों में ड्यूटी करना अनिवार्य है, केंद्र पर जाना अनिवार्य है। और अभी जो नया आदेश आया है, पहली चीज़ तो देखिए सभी ब्लॉक में हर जगह सब सेंटर बने नहीं होते हैं। कहीं पर किराए के घर में, कहीं पर वैक्सीनेशन जो आपका सेशन चल रहा होता था, कहीं पर कुछ, इतने सारे अलग-अलग डाटा फीडिंग करने होते हैं। उनके लिए कोई एक इंटीग्रेटेड पोर्टल होना चाहिए, मतलब सिंगल पोर्टल होना चाहिए। अलग-अलग कितनी जगह फीडिंग करेंगे आप सभी, घर जा कर के भी आप सभी को फीडिंग करना पड़ता है। जो परमानेंट ANM है वो तो चलिए परेशान है ही हैं, जो लोग पुराने हैं उनके वेतन ठीक ठाक हैं, वो लोग कर लेते हैं ड्यूटी, परेशान तो सब लोग हैं। लेकिन संविदा के लिए सोचिए, एक तो सैलरी इतनी कम, ट्रांसफ़र आप देते नहीं, अगर एक बार ड्यूटी लग गई तो फिर घर से 400-500 किलोमीटर दूर भी हैं, 800 किलोमीटर दूर भी तो भी ड्यूटी करना है। सैलरी आप बढ़ाते नहीं हैं, प्रमोशन, महंगाई भत्ता आदि मिलता नहीं है, कोई भी अलाउंस आपको मिलते नहीं है। सबसे पहले चीज़ यहाँ पर देखिए, ANM हो या फिर Staff Nurse हो, LT हो, Pharmacist हो, 17,000 प्लस भर्ती में सबसे पहले चीज़ इसमें Waiting List के लिए नोटिफिकेशन में दिया गया था कि Waiting List हम जारी करेंगे, एक सीट के सापेक्ष ज़्यादा अभ्यर्थी। अभी जो शॉर्ट लिस्ट अभ्यर्थी जिनकी ज्वाइनिंग हुई है, एक से अधिक प्रोग्राम में सभी का सिलेक्शन, लगभग कुछ लोगों को छोड़ दिया जाए तो सभी लोग एक से अधिक प्रोग्राम में सेलेक्ट हुए हैं। ज्वाइनिंग किसी एक प्रोग्राम में हुई है तो बाकी प्रोग्राम की सीटें खाली रह गई, यानी कि सरकार या NHM एक तरह से 6-7 हज़ार भर्तियां करवाते हैं आप। और जैसे अभी देखेंगे तो बिहार सरकार में वैकेंसी आती है 70-80 हज़ार, 40-45 हज़ार के आसपास लोग ज्वाइनिंग करते हैं, बाकी सीटें खाली होकर के फिर नई भर्ती आ जाती है। तो यहाँ पर ऐसा नहीं होने दिया जाएगा, कम से कम 10,000 के आसपास तक भी सीटें खाली हो सकती हैं। नई भर्ती, कुछ बहनें पूछ रही थी, कुछ और भी अभ्यर्थी पूछ रहे थे कि नई भर्ती कब आएगी Pharmacist में या फिर Staff Nurse में या फिर ANM में, nhm से। नई भर्ती की चर्चा तो बाद में हो, सबसे पहले यहाँ पर Waiting List आना चाहिए। और बिना Waiting List आए नई भर्ती का कोई मतलब नहीं है। हज़ारों की संख्या में अभ्यर्थी हैं जो कुछ नंबर से जिनका सिलेक्शन हो सकता था, क्या दोबारा से फिर से एग्जाम दे फॉर्म भरें? तो Waiting List आना चाहिए उसी भर्ती में। उसके बाद फिर जो भी नए पद रिक्त हों उन पर, जो भी पद खाली होते हैं उन पर फिर दोबारा से नई भर्ती के लिए भी मांग की जाएगी। नवरात्र में नवमी और दशहरा दोनों ही दिन जनता दरबार लगता है गोरखपुर में। एक दिन तो फिक्स लगेगा, बाकी दोनों ही दिन मान करके चलते हैं, यानी कि 11 और 12 अक्टूबर को।
नवमी और दशहरा दोनों ही दिन हम लोग मान के चलते हैं कि जनता दरबार लगेगा। बाकी उसका जैसे भी लेटर सरकारी आदेश आएगा तो कन्फर्म हो जाएगा, लेकिन अभी मान के चलना है कि दोनों ही दिन जनता दरबार लगेंगे। अब इसमें देखिए नई ANM भर्ती को लेकर के भी कुछ सिस्टर अलग से ज्ञापन लेकर के, ज्ञापन हम आपको प्रोवाइड करा देंगे। ज्ञापन के लिए अगर आपको कोई भी दिक्कत लगे या तो आप हैंड रिटन खुद से भी ज्ञापन लिख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसी तरीके से Waiting List को लेकर के भी कुछ न कुछ इसमें अभ्यर्थी आपको जाना है मुख्यमंत्री जी के पास, और बड़ी संख्या में अभ्यर्थी जनता दरबार में पहुंचेंगे। आप ऐसा ना सोचें कि वहाँ पे अंदर तो दो चार लोगों को ही जाने दिया जाएगा, बाकी लोग तो बाहर रहेंगे। तो बाहर रहना भी आपका बहुत आवश्यक है, इससे एक दबाव बनेगा। और जो भी अभ्यर्थी अंदर जाएंगे मुख्यमंत्री जी के पास तो वो लोग कहेंगे वहाँ पर मुख्यमंत्री जी से कि हम लोग इतनी संख्या में आए हुए हैं, बहुत परेशान हैं हम लोग हैं। और Waiting List में तो क्या ही कहा जाए, भर्ती पूरी हुई कितने महीने हो चुके हैं लेकिन Waiting List अभी तक आया नहीं। NHM 17000 प्लस भर्ती में आप किसी भी ग्रुप में जुड़े हो तो बस आप लोग एकजुट रहिए, संगठित रहिए। गोरखपुर जनता दरबार में चलना है ग्यारह और बारह तारीख को, नवमी और दशहरा को। बाकी उसका आदेश जैसे ही मिलता है तुरंत आप सभी को जानकारी उसकी मिल जाएगी। और UPSSSC से नई ANM भर्ती की मांग को लेकर के भी जरूर कुछ न कुछ बहनें यहाँ पर आपको चलना है जनता दरबार में, चाहे पचास ही आपकी संख्या क्यों ना हो, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ, जितने भी आप लोग चल सकते हैं ज़रूर चलिएगा। कई बार देखिए जनता दरबार लोग जाते हैं अपनी मांग को लेकर के, वहाँ पर मुख्यमंत्री जी कई बार देखेंगे तो उसको हाईलाइट किया जाता है, जिस पर तुरंत त्वरित कार्रवाई के निर्देश होते हैं। कुछ होता है कि आपका ज्ञापन लिया गया, उसके बाद मुख्यमंत्री जी आगे बढ़ जाते हैं, फिर वो ज्ञापन अधिकारियों को दे दिया जाता है, फिर उस पर कार्रवाई हुई कि ना हुई उसमें फिर कुछ पता ही नहीं चलता है। तो इसीलिए आप सभी का अधिक से अधिक संख्या में जनता दरबार में पहुँचना आवश्यक है। यहाँ पर भी आप सभी कमेंट करके ज़रूर बताइए और ग्रुप में भी आप लोग ज़रूर बताइए, एक दूसरे से आपस में आप सभी को बात कर लेना है। अगर आप किसी भी ग्रुप में न जुड़े हो तो ग्रुप का लिंक आपको आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे या फिर कमेंट में जाएंगे तो वहाँ पर आपको सभी ग्रुपों के लिंक्स मिल जाएंगे। आप उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्टली ग्रुप में ज्वाइन करने के लिए ऑप्शन आएगा, वहाँ से आप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए आप सभी ANM duty को लेकर के एक नया आदेश, अति आवश्यक ईमेल, प्रेषक महानिदेशक परिवार कल्याण, समस्त मुख्य चिकित्सा अधिकारी। इसमें आप देखेंगे जैसे CHO को करना होता है, अपनी उपस्थिति अटेंडेंस देनी होती है, उसी तरीके से आप देखेंगे कि सब सेंटरों की ANM के साथ फोटोग्राफ उपलब्ध है, डेली फोटो अपलोड करना होगा। वही जो सेवन डेज सिक्स डेज जो ड्यूटी वाला जो आदेश पहले आया था, तो उसी के लिए, उसी का आदेश पालन कराने के लिए ये एक आदेश यहाँ से आया हुआ है। अब बताइए इसमें इस तरह की चीज़ें होनी नहीं चाहिए। ऑलरेडी लोग इतना परेशान है, या तो फीडिंग वगैरह जो भी काम होते हैं नेक्स्ट डे फिर वही फीडिंग ही बैठ कर के करें फिर तो अच्छा रहेगा।
सात अगस्त 2024 को डिप्टी सीएम महोदय द्वारा दिए गए निर्देश के अनुपालन में समस्त सब सेंटरों, जो स्वास्थ्य मंत्री जी हैं, समस्त सब सेंटरों के ANM के साथ दो फोटोग्राफ, एक अंदर से एक बाहर से, उपलब्ध कराए जाने के निर्देश दिए गए हैं। उल्लेखनीय है कि यूपी केएसके पोर्टल पर स्वास्थ्य उपकेंद्र की फोटो पहले से ही अपलोड है, जिन्हें अब ANM की फोटो के साथ डेली अपलोड करना किया जाना है। अब इसमें क्या कहा जाए, आप लोगों को कोई सुविधाएं नहीं मिल रही है, प्रॉपर केंद्र सेंटर नहीं है, उसके बाद भी इतनी तरह की जो भी चीज़ें हैं। अब CHO को देखिए, ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव थाउजेंड उनको जो सैलरी मिलती है, बाकी जो प्रोत्साहन राशि मिलती है उसमें पाँच हज़ार कटौती तो कर दी गई है, लेकिन ओवरऑल देखेंगे तो मतलब उनका जो वेतन बढ़ा है और जो प्रोत्साहन राशि है कम कर दी गई है। और आप लोगों को कितना मिलता है, बहुत ही कम। अब देखिए यहाँ पर जैसे प्रेमलता पांडे जी हैं, प्रदेश संयोजिका हैं, जैसे मेल किया जा किया गया है इनकी तरफ से, वैसे ही क्या हम सभी लोग मेल नहीं कर सकते हैं मुख्यमंत्री जी को? तो हमारी ये कोशिश है, हमने ये प्लान किया है, आप सभी से सहयोग की अपेक्षा है कि कोई भी एक डेट फिक्स करके एक फिक्स समय पर शाम वाम के समय इवनिंग में सभी लोग मेल करें, एक हज़ार, दो हज़ार, चार हज़ार सभी लोग मेल करें अपनी मांग को लेकर के, जितने भी संविदा ANM बहनें हैं। बाकी सभी की ड्यूटी से संबंधित जो समस्याएं आ रही हैं पोर्टल पे आदि फीडिंग को लेकर के, उसके लिए भी अलग से एक मुहिम चलाई जाएगी। कैसे नहीं बात सुनी जाएगी, आप सभी की ज़रूर सुनी जाएगी। अब जो भी देखिए इसमें संविदा ANM है, किसी आकस्मिक दुर्घटना या फिर अन्य कारण से डेथ आदि में उनके आश्रित को आर्थिक मदद की भी मांग की गई है। ये सभी चीज़ें देखिए होनी चाहिए। महंगाई बढ़ गई, डाटा रिचार्ज हेतु, मोबाइल रिचार्ज हेतु टीवीआई की मांग CHO के पीवीआई के सापेक्ष सिक्सटी परसेंट। और देखेंगे आप तो CHO के लिए जो पीवीआई की व्यवस्था है उसके अनुसार ANM को महत्व नहीं दिया गया है। एक ANM द्वारा आठ से नौ आशा, नौ से दस आंगनबाड़ी के कार्य की देखरेख, बैठक, समीक्षा, सूचनाओं को पोर्टल पर ऐप पर समय से ऑनलाइन करना। ANM और CHO एक ही परिवार के सदस्य हैं, फिर ANM महिलाओं को टीम आधारित प्रोत्साहन राशि CHO की अपेक्षा दस प्रतिशत दिया जाना न्याय संगत नहीं है। संविदा ANM सभी की देखभाल करती हैं। यदि स्वयं या बच्चे परिजन बीमार पड़ जाते हैं तो स्वास्थ्य की जांच, उपचार हेतु व्यवस्था कर पाना मुश्किल होता है। जिस प्रकार सरकारी ANM को चिकित्सा सुविधा उपलब्ध है, उसी प्रकार संविदा ANM को भी चिकित्सालय पर चिकित्सा सुविधा मिले, स्वास्थ्य बीमा मिले। बिल्कुल ये सभी की सभी जायज़ मांग है, इस पर अब गवर्नमेंट की उदासीनता है एक तरह से। अब इसमें क्या कहा जाए, नहीं तो उनको तुरंत ये सभी मांग आपकी स्वीकार कर लिए जाने चाहिए। यहाँ पर कोई ऐसी मांग तो की नहीं जा रही है जो स्वीकार न किए जाने योग्य हो। इसमें देखिए बस खाली कुल मिला करके हमारे संगठन की थोड़ी सी कमजोरी है, हम सभी की मिल करके प्रयास करने की थोड़ी सी कमजोरी है, लेकिन इसमें अगर आप सभी सपोर्ट करेंगे, बिल्कुल हम लोग मेल ही करेंगे, सभी लोग केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जी को करेंगे, भले ही राज्य सूची का विषय है लेकिन सेम गवर्नमेंट की सरकार है तो निर्देशित करें। इसी तरीके से हम लोग प्रदेश में स्वास्थ्य मंत्री जी को और मुख्यमंत्री जी को सभी लोग मेल करेंगे। मेल करने में पाँच मिनट का समय लगना है।
इसी तरीके से समय समय पर मुख्यमंत्री जी से मिलकर के भी समस्याओं से अवगत कराया जाएगा। संविदा ANM को वित्तीय अधिकार उपकेंद्र का दिया जाए, जिससे नियमित टीकाकरण स्तर पर आवश्यकता अनुसार व्यवस्था कर सके जिनकी अति आवश्यकता है। परमानेंट ANM जो बिल्कुल अभी नई नई ज्वाइनिंग है उन लोगों की भी सैलरी तीस हज़ार रुपये के आसपास, और जो पुराने होते जाएंगे तो सैलरी बढ़ती जाती है। जो बेसिक पे होता है हर साल तीन परसेंट बढ़ता है, महंगाई भत्ता दो बार बढ़ता है, महंगाई भत्ता जितना भी बढ़े उस समय के हिसाब से, जिससे भी तीन परसेंट की इंक्रीमेंट फिर से हो रही है, फिफ्टी थ्री परसेंट होने वाला है पचास से। लेकिन आप लोगों को क्या मिलता है, कम से कम यहाँ पे अट्ठाईस हज़ार रुपये न्यूनतम वेतन की मांग की गई है, बिल्कुल मिलना चाहिए कम से कम इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये तो जो बेसिक पे है परमानेंट के लिए, फिर बाकी महंगाई भत्ते आदि जुड़ करके उन्हें, उन्हें ज़्यादा सैलरी मिलती है, और वो भी बेसिक पे उनका बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है। आप लोगों को तो कोई भी इसमें महंगाई भत्ता या फिर कोई भी इंक्रीमेंट तो मिलता नहीं है। जो आपके मानदेय वाला इंक्रीमेंट अलग है, लेकिन जो एक फिक्स तीन परसेंट का इंक्रीमेंट मिलता है परमानेंट को, उस तरह की इंक्रीमेंट आप सभी को नहीं मिल पाते हैं। तो यहाँ पर बिल्कुल ये सही मांग है, कम से कम अट्ठाईस हज़ार रुपये आप सभी का वेतन होना ही चाहिए। ANM को लगभग आठ से नौ पोर्टल एवं ऐप पर रिकॉर्ड दर्ज करने पड़ रहे हैं, फीडिंग करनी पड़ रही है, जो उचित नहीं है। इससे गुणवत्ता प्रभावित हो रही है। इसके लिए कोई एक ऐसा इंटीग्रेटेड पोर्टल या फिर ऐप की व्यवस्था होनी चाहिए जिस पर एक ही पर विवरण दर्ज हो जाए और वहीं से वो डाटा हर ऐप पर अप-, अपडेट हो जाए। आज की डेट में डिजिटल के ज़माने में सब कुछ पॉसिबल है, लेकिन जब इसमें कोई करने वाला हो, सरकार इसमें समझे इस चीज़ को और लिंक्ड कर देते हैं उसमें ऐप, ऐसा कुछ नहीं है। जो डाटा जिसके लिए जहाँ पर आवश्यक हो ऑटोमेटिक फीडिंग हो जाना चाहिए। आप सभी को केवल एक ही जगह फीडिंग करना पड़े, ऐसी व्यवस्था होनी चाहिए, ठीक है। और इसमें देखिए सभी ANM को फाइव जी नेटवर्क सहित मोबाइल लैपटॉप प्रदान किया जाए। यूविन पोर्टल, आरसीएच दो ही रहने दिया जाए, बाकी सभी ऐप पोर्टल हटाए जाएँ। और अगर सरकार चाहेंगे सब कुछ देखिए पॉसिबल है आज की डेट में, केवल एक ही ऐसा एक एप्लीकेशन हो जहाँ पर ये डाटा फीडिंग करना पड़े। और एक सबसे बड़ी समस्या है, जितने भी संविदा ANM है जो परमानेंट है, चलिए उनको तो ट्रांसफ़र पॉलिसी आएगी, उनका तो ट्रांसफ़र हो जाएगा कभी ना कभी जल्दी ही, लेकिन जो संविदा ANM है उनको तो स्थानांतरण ही नहीं मिल पाता है। अब देखिए इन सब सभी समस्याओं को लेकर के केवल एक वीडियो बनाने से काम नहीं चलेगा। हमने यहाँ पर सोचा है कि इसके लिए जो भी आगे प्रयास करना पड़ेगा आप सभी साथ दीजिए और इसमें हम सभी लोग मिल करके कोशिश करेंगे, प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले तो आप सभी किसी भी ग्रुप में जुड़े हों, ग्रुप में आप सभी लोग जरूर जुड़ करके रहें, चाहे व्हाट्सएप ग्रुप हो या फिर टेलीग्राम ग्रुप हो। ट्रांसफ़र इतना ज़रूरी होता है आप सभी के लिए, कम से कम इसमें एक म्यूचुअल अंतर जनपदीय ट्रांसफ़र की सुविधा देनी चाहिए। अब किसी की ड्यूटी लगी है मान लीजिए बिजनौर में, उनको आना है सपोज that Hardoi में आना है, हरदोई की सिस्टर को बिजनौर में जाना है, बड़े आराम से आपस में कम से कम म्यूचुअली तो कम से कम यहाँ पर ऐसी सुविधा अवेलेबल, ऐसी फैसिलिटी होनी चाहिए आप लोगों को कि आप, आप लोग ट्रांसफ़र कर सकें, ट्रांसफ़र आप सभी का हो सके। तो ट्रांसफ़र को लेकर के ये बहुत बड़ी मांग है और सैलरी वेतन का, ये दो तीन ऐसे मांग है। और बाकी तो जो काम है, ड्यूटी है, उसको लेकर के चीज़ें देखते हैं उसमें आगे क्या होता है।
और समान कार्य के लिए समान वेतन में, चलिए ठीक है, संविदा बहनों को आप अलाउंस नहीं देंगे, लेकिन कम से कम बेसिक पे तो देना चाहिए और उसमें इंक्रीमेंट भी लगना चाहिए जैसे उनको इंक्रीमेंट लगता है। तो कम से कम ये तो एक मतलब नैतिक मांग है आप सभी की कि कम से कम वही सेम कार्य करना होता है, कम से कम आपका जो मानदेय हो इतना तो कम से कम मानदेय आपका होना चाहिए कि जितना एक बेसिक ग्रेड पे होता है, नए नए जो बिल्कुल ज्वाइनिंग करने वाले परमानेंट जो भी एम्प्लॉय होते हैं, कम से कम उतनी सैलरी तो आप सभी की बननी ही बननी चाहिए। अभी देखिए चाहे कुछ भी हो, दीपावली बोनस होता है, चाहे महंगाई भत्ता आदि कुछ भी चीज़ें होती हैं, उसका फ़ायदा सभी को कहाँ मिल पाता है। तो आप सभी जो भी ANM सिस्टर हैं या फिर जो NHM 17000 में Waiting List को लेकर के सभी अभ्यर्थी Waiting List का इंतजार कर रहे हैं, आप लोग प्लीज़ एक संगठित होकर के एक मंच पे आप लोग आएँ और इसमें एक लेटर बना करके तैयार करके आप लोग प्लीज़ ग्रुप में मैसेज करिए, एक दूसरे से आप लोग डिस्कस करिए, बात करिए और पूरा सपोर्ट आप सभी का किया जाएगा कि आपके Waiting List भी जल्द आए और आपके सैलरी जो भी संविदा इसमें कर्मी है ANM बहनों के लिए विशेष रूप से, तो आप सभी के जो भी समस्याएं हैं उसको भी लेकर के ज्ञापन दिया जाएगा मुख्यमंत्री जी को डायरेक्ट। और कोई एक डेट फिक्स करके नौवीं दसवीं ये समाप्त, मतलब ये त्यौहार बीत जाए उसके बाद, ये त्यौहार समाप्त होने के बाद कोई भी एक डेट फिक्स करके हम लोग लगातार इस मुहिम को चलाते रहेंगे। और Waiting List में देखिए, अगर ये Waiting List आ जाती है नवंबर तक, अधिकतम नवंबर तक आ जाए, दिसंबर भी नहीं जाना चाहिए। उसके आगे फिर आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं फिर देरी होनी, फिर ज़्यादा देरी होने लगेगी और फिर पता नहीं ये लोग नई भर्ती की तैयारी स्टार्ट ना कर दें। इसीलिए जितनी जल्दी हो सके Waiting List आ जाना चाहिए 17,000 भर्ती में।